वहीं शहडोल की ग्राम पंचायत सारंगपुर में मिलावटी चावल की खबर सामने आई है। इस महीने पीडीएस दुकान से मिले राशन में प्लास्टिक चावल मिलने की बात सामने आ रही है। ग्रामीणों का कहना है कि उन्हें जो चावल मिला उसमें प्लास्टिक चावल मिलाया गया है। पकाने के दौरान सही चावल पक जाते हैं, वहीं प्लास्टिक वाला चावल नहीं पक रहा। ऐसे में ग्रामीणों को बीमारी का डर सताने लगा है। ग्रामीण इस मामले में गंभीरता से जांच की मांग कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ संबंधित विभाग के अधिकारियों का कहना है कि इस महीने कुपोषण के खिलाफ मुहिम चलाई जा रही है, इसीलिए ग्रामीणों को फोर्टिफाइड चावल बांटा जा रहा है। मतलब ग्रामीणों को जो चावल बांटा जा रहा है वो प्लास्टिक चावल नहीं, फोर्टिफाइड चावल है। खाद्य नियंत्रण अधिकारी का कहना है कि चावल खाने से कुपोषण और एनीमिया जैसी गंभीर बीमारी से बचा जा सकता है।
मिलावटी चावल मिला है उसको हम खाना बनाते हैं तो उसमें प्लास्टिक का नहीं पकता है और चावल पक जाता है।
हम्म। हम्म।
और वो उस चावल में हमको डर है, दहशत है कि कुछ बीमारी नहीं आ जाए हमारे खाने में।
उसमें प्लास्टिक का चावल मिला हुआ है, जो हमको मतलब हमारे घर के लेडीज लोग जब उसको धोए तो उसमें उतरा जाता है, ऊपर आ जाता है। इसलिए हम लोगों को डर मतलब सता रहा है कि हम लोगों के यहाँ मतलब कोई बीमारी ना हो जाए। इसलिए हम लोग शासन प्रशासन से चाहते हैं कि वो मतलब इसका निराकरण करें।
प्लास्टिक का चावल दिया जा रहा है, उसमें सच्चाई नहीं है। वह फोर्टिफाइड राइस आपको दिया जा रहा है। इसे आप उपयोग करें और इसको अलग नहीं करें, इसको अच्छे से पकाएँ और खाएँ। यह एनीमिया और कुपोषण जैसी बीमारियों में बहुत लाभदायक है। इसी तरह फोर्टिफाइड नमक भी राशन दुकानों से दिया जा रहा है। इसमें भी पोषक तत्वों की भरमार होती है।
उमरिया में आकाशीय बिजली गिरने से एक हादसा हो गया। दरअसल खेत में रोपा लगाने का काम कर रहे एक बत्तीस साल के व्यक्ति पर आकाशीय बिजली गिरी, जिसके बाद मौके पर ही उसकी मौत हो गई। वहीं बताया जा रहा है कि आंधी तूफान के साथ आई बारिश से बचने के लिए युवक पेड़ के नीचे खड़ा था, तभी बिजली गिरने से उसकी मौत हो गई। मामले की जानकारी मिलते ही पुलिस भी मौके पर पहुंची और जांच।